हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू मैई चैनल फ्रेंड्स आज की वीडियो में पांस एच्छे नंबर के लड़ी गुपाल के लिए हम टूपी बनाना बताएंगे आपको जो कि बहुत ही सिंपल है हम बहुत ही जल्दी उसको बना के तयार भी कर लेंगे तो देखिए हमने जो कपड़ा बताया था उसके मैचिंग की हम कैप बनाना बता रहें आपको इसी कपड़े के मैचिंग की कैप बनाएंगे हम यह कपड़ा हम वीडियो में डाले हैं पांस एच्छे नंबर के लड़ी गुपाल के लिए हैं तो देखिए इसको हम दोनों साइड से उल्टा ही उल बुनाई कर लेंगे हम इसको आठ सलाई पहले बुनाई करते हैं फिर उसके आगे आपको दिखाएंगे तो पहले हमें इसको पहला फंदा हम सिधा उतार लेंगे इसके बाद इसको पूरा सलाई हम उल्टा ही कंपलेट करेंगे तो इसको पूरा कर लेते हैं हुझ हमने दोनों साइट सी इसको उल्टा इंटा उल्टा आठ सवाई हमने बुनाई कर लिया है देखिये अ Laft कि भी होगे साथ एक दिया है और यह हमारा एक साइड का है तो आई यह हम काउंट कर लिते हैं इसको हमने आठ सराई इसको बनाया है एक तो यह हमारा फंदा है इसके बाद एक दो तेन चार पांच छे साथ आठ यह आठ सराई पूरा हो गया है अब सुई को सुई को धागे में डालेंगे डाल करके फिर यह सारा फंदा हम उतार लेंगे हम इस तरह से इसको एक एक फंदा उठा लेंगे अगर अच्छा है तो पूरा फंदा आप एक साथ भी उठा सकते हैं सलाई से गीरा के इसी तरह से पूरे फंदे को हम इसको इस तरह से हम पहले आराम से ले लेंगे इसके बाद में हम इसको खीचेंगे तो पहले यहां तक हम कि इस तरह से भी करके इसको उठा सकते हैं इस तरह से हम इसको उठाते जाएंगे उठाने के बाद मैं कम्प्लीट करके मापू दिखा रहे हैं कि इस तरह से हमने इसको उठा दी अब हम इधर सीधा और उल्टा देख लेंगे यह हमारा सीधा आ जाएगा यह हमारा उल्टा आ जाएगा तो चलिए यह दोनों साइट इसको थोड़ा सा हम टाइट करके इस तरह से हम इसको पहले खीचेंगे अब इसको यहां से यहां तक पकड़ करके हम अब सिलाई लगाएंगे तो पले हम सिलाई लगा लेते हैं फिर आपको आगे दिखाएंगे हमारी यह सिलाई कम्प्लीट हो गई है अब देखिए इस टैप को हम इस धागा जो हमारे एक्ष्ट्रा इसको हम कट कर लेंगे और यह देखिए हमने सिलाई कर लिए अब इसको हम हमने सीधा फोल्ड कर दिया इस तरह से हमने अब इस पर एक हम पॉम-पॉम लगा देंगे इस तरह से हमने इस पर पॉम-पॉम लगा दिया है और यहां पर अगर आप चाहें तो इस तरह का बटम लगा सकते हैं या इस तरह के स्टॉन भी लगा सकते हैं तो आईए उसको लगा तक मगई दिखा रहे हैं आपको वाधने मातर परीं से ठॉन ही चिपका हुए है अगर आप चाह चेपका सकते हैं बहाई गोपाल जी को पहना के देख लेते हैं हम ड्रेस के साथ में पहना के देखा रहे हैं आपको अब हम बाल के उपर से कैप बना पहना के आपको दिखा रहे हैं देखिए यह दिखिए बहुत ही बढ़ें फिटिंग केप इनकी आ रही है और अगर हम चाहे तो बाल हटा के भी हम केप पहना सकते हैं यह दिखिए यह देखिए ऐसे भी बहुत अच्छी फिटिंग आ रही है कैप अब बहुत ही प्यारे लग रहे हैं तो यह रही आज की हमारी वीडियो 32 फंदे में 5-6 नंबर के लड़ो गुपाल की कैप बहुत आसानी से आप बना सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो बेदे लेकर करके आपके साथ में तब तक खले थेंक्यूंत अब कर दो सब्सक्राव करें